Hi friends, I am Ashraf from Jaguar Autotronics. आज ये वीडियो में हम देखेंगे <clears throat> ह्यूंडई का DENSO ECM है। इसको PCM flash में रीड करना चाहिए तो आपको PCM flash का ओरिजिनल हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर चाहिए। अभी ये ECM को ऑटल में JVCI है J2534, इसके मदद से PC सूट कनेक्ट करके कैसा रीड करना चाहिए। अभी जो भी आपको PCM flash use कर रहे हैं उसको कोई भी इंटरफेस चाहिए, इसको हम डायरेक्टली हमारा पास थ्रू यूज़ करेंगे। अभी इसका कनेक्शन मैं ऑलरेडी कैन बॉक्स में दे चुका हूँ। कैन बॉक्स में दे के इसका VCI कैन बॉक्स का OBD में कनेक्ट कर दिया। अभी इसमें देखो हमारा इग्निशन ऑन है और सब कुछ ऑन है, मेन रिले भी ऑन है। इसको रख के अभी JVCI में कैसा काम करना चाहिए, अभी इसके अंदर क्या करना, PCM flash original software चाहिए आपको। PCM flash open कर लेता हूँ। अभी इसमें देखो डायरेक्टली इसमें डेंसो का सेलेक्ट किया हूँ, लेकिन इसको रीड करने के लिए एक हार्डवेयर चाहिए आपको। वो हार्डवेयर है हमारा J2534 का। अभी इसके अंदर आइडेंटिफाई करेंगे, आइडेंटिफाई करके रीड कर दिए तो हमारा काम रेडी हो जाएगा। लेकिन आपको इन बिटवीन इसके अंदर PC सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहिए। इसमें देखो J2534 Autel intelligent tech करके आ रहा है। अभी इसको मैं कैसा सेलेक्ट करना अभी बता रहा हूँ। अभी ये क्लोज करेंगे। इसमें देखो तीसरा ऑप्शन है ऑटल इंटेलिजेंट टूल। इसको ये कहाँ से इंस्टॉल करना चाहिए आपको, ऑटल साइट से डायरेक्ट मैक्सी पीसी सूट कर रहेगा। मैक्सी पीसी सूट के तरफ में आपको काम कर सकते हैं। ये भी मैक्सी पीसी सूट आपका लैपटॉप में है तो जो भी हार्डवेयर है वो ऑटोमेटिकली उसका ड्राइव इंस्टॉल हो जाएगा। अभी PCM flash open करेंगे। अभी इसका DENSO ECM अभी तीसरा ऑप्शन में VCI सेलेक्ट कर लेंगे। JVCI करके आएगा, उसके अंदर मैक्सी फ्लैश, उसको सेलेक्ट करना। सेलेक्ट करके रीड दे दिए तो हमारा ECU read होने के लिए स्टार्ट हो जाएगा। ओके, प्रेस ओके। अभी देखो विदाउट PC सूट का, आ, मैं क्या सॉरी विदाउट PCM flash का ओरिजिनल हार्डवेयर नहीं सो बिना ओरिजिनल सॉफ्टवेयर JVCI थ्रू हमारा ECM रीड हो रहा है। अभी आपको जो भी सॉफ्टवेयर्स है उसके पास हार्डवेयर नहीं है, ओरिजिनल सॉफ्टवेयर्स है, हमारा JVCI को आप हार्डवेयर के थ्रू भी काम कर सकते हैं। Thanks for watching.